रविवार को पांडूर्णा के मैदान में प्रदेश कॉंग्रिस अध्यक्ष कमलनाथ ने एक विशाल आमसभा को संभूतित किया सभा के दौरान कमलनाथ ने शिवराज सरकार की योजनाओं कारिश शमता और नियत पर सवाल उठाए कमलनाथ ने प्रदेश की शिवराज सरकार को असफल बताते हुए कहा कि सरकार ने पिछले 15 सालों में प्रदेश को कर्ज की गर्द में धकेल दिया है इस दौरान कमलनाथ को सुनने के लिए भारी तादाद में लोग मौजूद थे